हेलो गाइस, एडवेंचर की बात हो और rishikesh का नाम ना आए, ये भला हो सकता है क्या? तो बस फिर क्या था, बिना ज़्यादा सोचे निकल पड़े एडवेंचर की एक नई दुनिया में, rishikesh के एक यादगार सफ़र पे। और इस सफ़र में भले ही आप हमारे साथ ना हो, पर आपका प्यार और आपकी ढेर सारी दुआएं हमेशा की तरह इस बार भी हमारे साथ थी। तो मेरे पास भी आप सबको देने के लिए ढेर सारी इन्फॉर्मेशन और अच्छी विजुअल्स है, जिन्हें आप पूरी वीडियो देखने के बाद ले सकते हो। So without any delay let's get started. Guys, हमारा ये सफ़र शुरू होता है दिल्ली से और इस सफ़र में हमारे एडवेंचर पार्टनर थे as usual Altaf bro and Danish भाई। और हमें याद है वो रात जब हम दोनों भागते हुए kashmiri gate I S B T से रात के साढ़े ग्यारह बजे rishikesh के लिए बस पकड़ी थी।
गाइस अभी बज रहे हैं साढ़े ग्यारह और यहाँ से दस से पंद्रह मिनट का रास्ता है kashmiri gate. तो हमारी बस है वहाँ लास्ट, वहाँ से लास्ट बस है जो कि बारह बजे। I hope कि हमें बस मिल जाए। तो बस अभी निकल चुके हैं, पैकिंग वैकिंग की है बस जल्दी से और फटाक से निकले, क्योंकि मुझे हो सकता है वहाँ से डायरेक्टली फिर घर निकलना पड़े। तो टाइम बहुत कम लेके चल रहा हूँ और बता नहीं सकता कितनी मतलब ज़्यादा थकान हो रखी है, बट स्टिल निकलना था, ऑप्शन नहीं था, ट्रेन में टिकट्स अवेलेबल नहीं थी, तो इसलिए बस तो निकल रहे हैं।
Two hours later.
So guys finally the time is two forty five and हम लोग हैं अभी पतौली एक जगह है वहाँ पे। यहाँ पे अभी छोटा सा ब्रेक लिया है ड्राइवर साहब ने, ताकि हम लोग जो पैसेंजर्स लोग हैं वो थोड़ा सा एक फ्रेश हो सकें। और अभी हम उतरे यहाँ पे, यहाँ पे मैंने चाय ट्राई की थी। चाय का जो टेस्ट था वो बहुत ही घटिया था और जो प्राइस थी वो बीस रुपये पर कप, तो जो कि काफ़ी ज़्यादा थी। तो हम लोगों को वैसी ताज़गी भी नहीं मिली और चाय का पैसा भी उतना ले लिया उन्होंने। दूसरी बात ये कि यहाँ से अभी जो हरिद्वार की जो डिस्टेंस है वो है एक सौ पाँच किलोमीटर, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा है। तो अराउंड छः बजे की टाइमिंग है वहाँ पहुँचने का। तो हम लोग सात बजे तक उम्मीद करते हैं कि rishikesh पहुँच जाएंगे। rishikesh जाने का जो सिलसिला है उसमें उसके बारे में कुछ बता दूँ कि रात में हम लोगों ने जो बस पकड़ी थी वो बहुत भाग दौड़ पकड़ी थी एक्चुअली, क्योंकि हम लोगों को ट्रेन से जाना था, बट ट्रेन की जो टिकट थी वो अवेलेबल थी नहीं, कहीं खाली नहीं थी, तो हम लोग के पास कोई ऑप्शन नहीं था। और I S B T से जो हम लोगों ने पकड़ी है जो बस, वहाँ सिर्फ ऑर्डिनरी बस थी। उसकी जो प्राइस है वो मैं बता दूँ कि वो भी ऑलमोस्ट खुलने वाली थी और हम लोग को लकीली मिल गई।
तो <clears throat> बस की जो प्राइस है वो है three hundred forty six rupees I S B T Kashmiri gate से लेके दिल्ली सॉरी rishikesh तक के लिए। तो हम लोग जा रहे हैं तीन जन, और मैं हूँ, मेरे साथ है your Bihari guys and उसके साथ एक और भाई उनके। तो हम लोग तीन लोग जा रहे हैं, वहाँ बहुत सारी एक्टिविटीज़ करेंगे। वहाँ पे यहाँ आपको चाय जो है बीस रुपये का मिलता है, ठीक है, एग्जैक्टली। और टेस्ट ओवरऑल बहुत ख़ास नहीं है।
बहुत ही वाहियात चाहिए, बहुत ही घटिया।
अब प्राइस क्या रखा है इन्होंने?
भाई बीस रुपया भाई, rishikesh के मुंह पे फेंक देते इससे अच्छा, इसलिए बता रहा।
हाँ एग्जैक्ट वही ना, सही बात है। चाय कैसे है दानिश भाई?
चूतिया बनाया तुमको।
सो फ्रेंड्स, मैं जिस बस से जा रहा हूँ उसका भी एक दिखा दूँ आपको एक व्यू। तो बस कुछ इस तरह है, ये आप बस देख सकते हो, दिल्ली kashmiri gate से हरिद्वार rishikesh तक जाती है ये बस, और इसी का फेयर है three hundred forty six rupees. And बहुत ही सिंपल सी ये बस है एक्चुअली, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। जो सीट्स हैं वो भी बहुत ही नॉर्मल्स हैं, और इनकी जो प्राइस है वो है three hundred forty six rupees. अभी यहाँ से एक घंटे के आसपास लगने वाले हैं हमें। So guys, this is the inside view of the bus and हमारी सीट्स यहाँ पे हैं। जो बस है वो बहुत ही ऑर्डिनरी बस है, और इसके अलावा हमारे पास ऑप्शंस था नहीं यहाँ पे।
Two hours later.
तो गाइस सुबह के बज रहे हैं साढ़े पाँच और अभी हम लोग पहुँचे हैं हरिद्वार। तो हरिद्वार से जो डिस्टेंस है rishikesh की वो है twenty nine kilometre, almost around thirty मान लो आप। तो ऑलमोस्ट एक घंटा और लगेगा, आधे घंटे, तो हम लोग पहुँच जाएंगे साढ़े छः तक rishikesh एंड उसके बाद फिर कवर किया जाएगा।
Hey guys, good morning all of you, welcome to the city of yoga. Yog नगरी में आपका स्वागत है। सुबह के बजे साढ़े छः और अभी जस्ट हम लोग रिसेंटली पहुँचे हैं। आ, क्या आप बताएं भाई, रास्ता हरिद्वार के बाद कितना खूबसूरत ब्यूटीफुल ये नज़ारा था। और आ, मैंने जहाँ तक कोशिश की, मैंने सारी चीज़ें कैप्चर की हैं। I hope आप लोगों को अच्छा लगे। सो वीडियो कंटिन्यू देखिएगा एंड प्लीज़ गाइस सपोर्ट कीजिए। आप लोगों का सपोर्ट ही हम लोगों को मोटिवेट करता है अच्छा करने के लिए, हर दिन अच्छा करने के लिए। So keep supporting, keep showing your love. So अभी चलते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। फिलहाल ये ब्यूटी आप मेरे पीछे देख रहे हो, यहाँ पे जो पहाड़ है पीछे, बहुत ही काफ़ी खूबसूरत ये पहाड़ है यहाँ पे, और इसकी जो रेंजेस है वो आगे पीछे यहाँ पे लंबी हैं, तो ये एक अलग ही वाइब देते हैं सीरियसली। तो प्लीज़ आइए। अभी तो मैं अभी बहुत कुछ दिखाना बाकी है भाई, चलता हूँ अभी फ़िलहाल आगे। गाइस सारे पैसे इसी के हैं। ये व्यूज़ एक्चुअली काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी खूबसूरत ये नज़ारा है यहाँ पे, और सीरियसली मेस्मराइजिंग व्यूज़ है यहाँ पे। बहुत ही दिल को खुश कर देगा आपकी ये सारी थकान जो होगी वो सब यहाँ पे आके ख़त्म हो जाएगी। एंड लिटरली बहुत ही मज़ा आ रहा है यहाँ पे। अभी उसमें बहुत सारी चीज़ें करनी बाकी है हमें, रिवर rafting एंड camping, जो भी चीज़ें होंगी वो सारी चीज़ें की जाएंगी।